अस्सलामुअलैकुम गाइस।
Assalamualaikum guys. I hope you all are all are fine.
और आज हम डेली यूज़ करने वाले सेंटेंसेस short short sentences के आपको उर्दू और English दोनों बताएँगे उसकी।
हाँ आज हम डेली हाँ और English हाँ हम्म,
तो आई होप आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी।
तो लाइक कर लेना then subscribe my channel
और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाए।
हाँ ताकि नोटिफिकेशंस हाँ
तो गाइस आज मैं और मोहम्मद उर्दू और English दोनों सेंटेंसेस के बारे में आपको बताएँगे जो डेली यूज़ होते हैं छोटे छोटे तो let's start मोहम्मद मैं उर्दू में बताऊँगी और तुम उसकी ट्रांसलेशन करोगे।
हाँ yes English
यस तो द नंबर वन इज़ अगर हमें कोई चीज़ चाहिए, दिखानी हो तो हम कहते हैं ये वाला।
yes this
तो ये वाला what is the meaning of ये वाला?
this one
और अगर हम किसी को और दिखाना हो कि वो वाला तो उसकी मीनिंग क्या होगी?
that one
ओके दैट्स गुड सो अब अगर हम किसी को इंस्ट्रक्शन दे रहे हों कि हमें ये काम करवाना है तो हम कहेंगे ये करो।
do it
ओके दैट्स गुड और अगर हम हरी हो, जल्दी में हो तो हम कहेंगे ये जल्दी करो।
do it fast
ओके और डू इट फास्ट का एक और होता है।
hurry up
यस ओके नाउ अगर हम किसी को कहेंगे नहाने जाओ, नहा लो।
हम इसको कहेंगे take bath और take a bath
गुड यस और अगर हम किसी को इजाज़त दें किड्स को कि जाओ जाके खेलो।
हम कहेंगे go and play
ओके और अगर कोई हमारे घर से जा रहा हो तो हम कहेंगे खुदा हाफिज।
say goodbye say goodbye
Okay good good job. Okay और अगर हम किसी को खाना खिला रहे हो बेबी को तो हम कहेंगे ये लो खा लो, ये निवाला खा लो।
take a bite take a bite
गुड जॉब और पानी पी लो।
take a sip
ओके गुड जॉब और अगर जैसे आप स्कूल जा रहे हो और मम्मी आपसे बोले, ये अपनी किताबें जल्दी बैग में रखो।
हम कहेंगे इसको put your bag put your books in the bag
हाँ। Put okay that's good तो नेक्स्ट वर्ड इज़ अगर मैं आपको किसी चीज़ की इजाज़त ना दूँ, कभी नहीं करना तो कभी नहीं मीनिंग्स ओके और मैं अगर बोलूँ, मोहम्मद, अपनी टेबल साफ़ करो, इसे साफ़ करो।
Never. We we call we call it clean it.
Okay और अगर आप कोई बाय मिस्टेक गलती कर दो तो मम्मी आपसे कहे कोई बात नहीं।
Mean, mean that means never mind.
Okay और अभी मैं आपसे बोलूँ जैसे कि अब मैं ये ए है, ये बी है, ये सी है, आप इसे दोहराओ। सो so, क्या कहेंगे इसको?
Huh? Repeat it.
गुड जॉब एंड uh, मेरे बात दोहराओ।
Repeat, repeat after me.
Okay that's good और अगर आपसे कोई मिस्टेक हो जाए और मैं कहूँ दोबारा कोशिश करो।
Next page. It means try again.
ओके ना अगर मैं कहूँ मोहम्मद जल्दी उठ जाओ स्कूल जाना है तो उठ जाओ मीनिंग्स और अगर आप सो रहे हो तो मैं कहूँ मोहम्मद जाग जाओ।
Get up. हम कहेंगे wake up.
गुड जॉब और अगर आप सैड हो तो हम मैं आपसे कहूँगी खुश रहो।
Happy, happy.
ओके ओके मोहम्मद जैसे अभी मैं आपसे कह रही हूँ चलो हम लोग पढ़ते हैं। और ऐसी अगर मैं आपसे बोलूँ चलो हम गेम खेलते हैं। चलो गेम खेलते हैं उसके मीनिंग्स क्या होंगे?
हाँ हाँ. Let's play a game.
Gets good you did it Mohammad. Okay so अगर आप भाग रहे हो और मैं आपसे बोलूँ मोहम्मद सीधे खड़े हो जाओ।
हम कहेंगे stand still.
गुड जॉब और हिलो मत।
Don't move. It means stand still. Same meaning.
या बट डिफरेंस है।
Yes.
ओके आप अगर जैसे नीचे हो मेरे साथ ग्राउंड फ्लोर पर, मुझे आपको ऊपर रूम में भेजना हो और मैं कहूँगी ऊपर जाओ तो ऊपर जाओ के मीनिंग्स
Go upstairs.
और अगर मैं आप, मुझे जल्दी हरी हो रही और हमें बाहर जाना हो तो मैं कहूँगी मोहम्मद नीचे आओ।
हम कहेंगे come downstairs.
गुड जॉब और पिक्चर खींचते हुए हम क्या कहते हैं? इधर देखो।
Look here.
ओ that's good और मेरी तरफ़ देखो।
Look at me.
Good job और अब मैं आपको कोई चीज़ देना हो मुझे अगर तो मैं कहूँगी इसे लो।
It's a meme. Take it.
ओके एंड मोहम्मद, मेरे हाथ दुख रहे हैं, आप ये थैला पकड़ो, इसे पकड़ो।
It means hold it.
गुड जॉब ओके और कुछ?
Uh, anything else?
ओके दैट्स गुड और कुछ नहीं।
Nothing else.
ओके सो मोहम्मद इसे ध्यान से पढ़ो।
हम कहेंगे be careful.
Good job okay so अभी काम करो।
Right now.
Okay, इसे देखो।
Taste it.
इसे देखो।
Look at it.
Okay, और इसे चखो।
Taste it.
Okay, that's good. क्या हुआ?
What happened?
Oh, that's great Mohammad. So Mohammad, ये मुझे दो।
Give me.
Okay, ये क्या है?
Give me that. What is this?
Okay, मुझे दिखाओ।
Show me. Show me that thing.
Okay, मेरी बात सुनो।
Look, listen to me.
Okay, और अगर आप कोई शरारत करते हो और फिर बोलते हो कि मैंने नहीं किया, तो मम्मी क्या कहती है?
मुझे पता है। I know.
मैं जानती हूँ।
मुझे पता है कहते हैं इसको Urdu में।
हम्म, और English में क्या कहते हैं?
I know.
Okay, और मैं नहीं जानता?
It means I don't know.
Okay.
That's why I didn't know that you were using my laptop one day before.
Okay, हम्म, कोई बात नहीं।
Uh, never. Don't. Uh, uh, no problem. It's okay.
Okay, और खड़े हो जाओ।
Stand up.
बैठ जाओ।
Sit down.
Okay, इसे खाओ।
Eat it.
आहिस्ता खाओ। आहिस्ता खाओ।
Eat it slowly.
Okay.
Walk slowly.
Okay, आहिस्ता चलो।
Walk slowly.
Okay, eat slowly, walk slowly, same same.
Ha ha ha.
Okay, यहाँ आओ।
Come here. Come here.
जोर से बोलो।
Speak loudly.
Okay, खामोश रहो।
Keep quiet.
अंदर आओ।
Come in.
Okay, और तैयार हो जाओ।
Get ready.
Okay, और कौन कौन से वर्ड्स होते हैं? कुछ खास है।
Anything special?
कुछ खास।
Something special?
Yes, anything special mean हम अगर कोई हमसे पूछेगा कि कुछ खास है तो हम कहेंगे yes, something special.
Yes. Ah.
Okay, और रो मत,
Don't cry.
हंसते रहो।
हंसते रहो.
Meaning Keep smiling.
Keep laughing. Or keep laughing.
हाँ, हंसना और smile, no, there is a difference between laugh and smile.
Same meaning. Oh.
Smile जो है वो हम क्वाइटली करते हैं, लाफ जो है हम वो जोर जोर से करते हैं।
Yes. <laughs>
ओके गाइस, तो ये आज के कुछ सेंटेंसेस थे। I hope आपको अच्छे लगे हों।
Huh?
तो हम यही कहेंगे कि आप भी रोज़ अपने किड्स के साथ प्रैक्टिस किया करें इन सब सेंटेंसेस की, ताकि बच्चों की English और Urdu दोनों अच्छी हो।
हाँ।
तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो again like, share and subscribe.
हाँ।
और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
नेक्स्ट वीडियो में के लिए टेक केयर।
तब तक के लिए टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।
हाफिज।